कामर यात्रा की मदरेजन, मुरादवाद का जला परशासन तैयारियों में लगँवा है, साथी अंतिम रूप भी दे दिया गया है, साथी समाजिक सन्स्थाओं से भी सयोग करने के लिए भी काम किया जा रहा है सावन माह में हर साल मुरादवाद मंडल और आस पास की जिलों में लाखो शिव भागत कामडिये अपने आराध्ये भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए हरी द्वार अगल मुक्तिश्वर से कामड लेकर आती हैं जो कि श्रावण मास की समाप्ति तक round the clock कारे करेगा कंट्रोल रूम में नगर निगम, स्वास्ति विभाग, बिजली विभाग, जल निगम, दमकल विभाग के करमचारियों की 8 टी में duty पर लगाई गई हैं जो कामणियों की किसी भी सूशना के आने पर ततकाल अपनी विभाग को सूचित कर कामणियों की समस्याओं का समधान करेंगे वहीं कंट्रोल रूम के जानकारी देत हुए, एडियम सिटी ने बताया कि शावण मास कावण मेला यात्रा के अफसर पर जनपत पर शान्ती एवं कानुन व्यवस्ता बनी रहे इसके लिए आईस्थाई रूप से मेला नियंत्राण कक्ष कलेक्टेट अनुभाग में स्थापित किया गया है जिसका दूरपाश संख्या 0591-2420940 है ये नियंत्राण कक्ष शावण मास की समाप्ती तक राउंड अक्लॉक कारी करेगा कंट्रोल रूमें कावणियों से सम्मादित सभी विभागों की ड्यूटी लगा कर ये निर्देशित किया गया है कि सूष्ण प्राप्त होने पर सम्मादित विभाग द्वारत समस्या को तरित निस्तारण किया जा सके इतना ही नहीं कंट्रोल रूमें एलिटी टीवी लग के निर्देश पर कलक्टेट मुरादाबाद के नजारत अनुभाग में कंट्रोल रूम बनाया गया है जिसका नंबर है 24-20-940 इस कंट्रोल रूम में पूरे 24 घंटे, 8-8 घंटे की कर्मिचारियों की ड्यूटी लगाई गई है और विभिन विभागों के जैसे मेटिकल, पी-डब्लू-डी, विद्दूत विभाग, आधिके कर्मिचारियों के भी राउंड अकलाग ड्यूटी लगी है जिस विभाग से संबंधित कोई समस्या होगी, कोई आदमी बतायेगा, उसको रेजिस्टर में नोट किया जाएगा और संबंधित विभाग का कर्मिचारी अ इसलिए बहुत ज्यादा नहीं आ रहे हैं, यहां पर दीसरे सोम्मार और चोथे सोम्मार को जलावी सेक के ज्यादा कारक्रम होते हैं, उस समय इसकी उप्योगता ज्यादा रहेगी, अब भी जो सुचना है आ रहे हैं, उसके हम लोग कारेवाहीं कराएगे।